हेलो डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? हम M.N.SRINIVASS को पढ़ रहे थे और M.N.SRINIVASS में आज जो हम कॉन्सेप्ट पढ़ने वाले हैं वो है westernization। जैसा कि आपको सबको पता होगा कि ये जो कॉन्सेप्ट इन्होंने दिया था, ये कॉन्सेप्ट इन्होंने कुर्ग जो जो कम्युनिटी थी उसका स्टडी करते हुए इन्होंने दिया था। कुर्ग कम्युनिटी का स्टडी इन्होंने कब किया था? 1940 से 1942 के बीच में इन्होंने साउथ इंडिया की जो कुर्ग कम्युनिटी है, जो कर्नाटका के आसपास के इलाकों में रहती है, उसकी स्टडी करी और उस स्टडी के बाद में दो कॉन्सेप्ट सामने निकल कर आए। एक था संस्कृतिकरण और दूसरा क्या था? दूसरा था westernization या पश्चिमीकरण, ठीक है, westernization, ठीक है। पहला संस्कृतिकरण और westernization। संस्कृतिकरण जो ये जो स्टडी की थी इन्होंने, फील्ड जो स्टडी की थी 1940 से 42 के बीच में कुर्ग कम्युनिटी की, उसके लिए बुक इन्होंने लिखी थी 1952 में, ये याद रखना है। और बुक का नाम क्या था? Religion and society among Coorg of South India, ठीक है। तो कोई आपसे अगर एग्जाम, देखो ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, आरपीएससी ने पूछा था ये क्वेश्चन कि इनकी, इन्होंने जो कुर्ग पे जो स्टडी की थी वो कब की थी, तो ये याद रखना है 1940 से 42। ये जो बुक थी ये कब लिखी थी? बुक नहीं लिखी, मतलब इन्होंने पहले स्टडी करके छोड़ दी, उसके बाद बुक फॉर्म में ये 1952 में लाया। तो संस्कृतिकरण का जो कॉन्सेप्ट इन्होंने दिया था, जिसको पहले इन्होंने ब्राह्मणीकरण कहा था, उस कॉन्सेप्ट को इन्होंने दिया था 1952 में। और 1952 में जो बुक लिखी उसमें दो कॉन्सेप्ट आए, पहला था संस्कृतिकरण, दूसरा था westernization। अच्छा, संस्कृतिकरण और westernization को जो डिफाइन किया है इन्होंने, वो किया है 1966 में जो बुक लिखी थी, social change in modern India, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है इनकी, ठीक है। इस किताब में इन्होंने इस कॉन्सेप्ट को डिफाइन किया है, ठीक है। तो देख लेते हैं आगे। पश्चिमीकरण परिवर्तन की उस प्रक्रिया का द्योतक है जो कि भारतीय जनजीवन, समाज और संस्कृति के विभिन्न पक्षों में उस पश्चिमी संस्कृति के संपर्क में आने के फलस्वरूप उत्पन्न नहीं, जिसे कि अंग्रेज शासक अपने साथ लाए थे। अगर हम हिस्टोरिकल रूप से भारतीय समाज को देखें तो भारतीय समाज पर सदियों से जो बाहरी आक्रमणकारी हैं वो आते रहे हैं और उनका प्रभाव भारतीय समाज पर पड़ता रहा है। जैसे पहले कुषाण आए, शक आए, या यूँ कहो कि ये मोमडन आए, जिसमें मुग़ल आए, दिल्ली सल्तनत वाला, तुर्क वाला जो फेज़ है वो रहा। तो सभी जो संस्कृतियाँ भारत में है उन सब संस्कृतियों का जो प्रभाव है वो भारतीय संस्कृति पर पड़ता रहा है। मतलब जो बाहर से जो संस्कृति आ रही है वो संस्कृति और, और हमारी संस्कृति के बीच में ट्रांसकल्चरेशन होता रहता है और एक संस्कृति के गुण दूसरी संस्कृति में, दूसरी संस्कृति गुण पहली वाली संस्कृति में आते रहते हैं। हम एक जो आज हम देख भी पाते हैं कि जो अगर आज हम देखें तो दिल्ली में बने हुए जो आगरा, ये लाल किला या आगरा में बने हुए जो किला है, ताजमहल, ये सब किसकी देन है? और राजस्थान में जो मुगल और इसकी राजपूत जो शैली है, दोनों का मिक्सअप जो शैली का उसका प्रभाव, मुगल का प्रभाव, वो आसानी से देखा जा सकता है। इमारतों में, आर्किटेक्चर में इजीली देख सकते हो, ठीक है। तो उस तरह से तो एम एन श्रीनिवास ने जो भारतीय संस्कृति थी, भारतीय जनजीवन जो था, उस पर अंग्रेजों मतलब स्पेशली पश्चिमीकरण का मतलब पूरा पश्चिम नहीं, सिर्फ ओनली ब्रिटेन, ब्रिटेन के लोग हमारे यहाँ पे आए थे, उन्होंने लंबे समय तक हमारे यहाँ राज किया था। तो उस संस्कृति के हमारे संपर्क में आने के बाद में जो हमारी संस्कृति पर प्रभाव पड़े, उसी को उन्होंने पश्चिमीकरण कहा है, ठीक है। डॉक्टर एम एन श्रीनिवास ने पश्चिमीकरण की व्याख्या करते हुए लिखा कि मैंने पश्चिमीकरण शब्द को ब्रिटिश राज्य के डेढ़ सौ वर्ष, इसमें एक चीज़ और भी याद रखनी है कि जो डेढ़ सौ वर्ष है सिर्फ उसी को इन्होंने लिया है। डेढ़ सौ वर्ष का मतलब अट्ठारह सौ के बाद वाला जो फेज़ है, स्वतंत्रता तक का जो फेज़ है, हालांकि 1947 में हम अब आज़ाद हो गए थे, पर इन्होंने 1950 तक का फेज़ लिया जब तक संविधान लागू हुआ है, ठीक है। तो जो डेढ़ सौ वर्ष तक का जो फेज़ था जिसमें हमारे संपर्क में वो आए और हम जो इफेक्टेड थे उनसे, वो इस फेज़ में बहुत ज़्यादा रहे। तो इसका उन्होंने हालांकि प्रकार्यात्मक रूप से ही इसकी व्याख्या की है, मतलब उन्होंने पॉजिटिव वे में चीज़ों को बताया है, ऐसा नहीं कि उन्होंने चीज़ों को नेगेटिव वे में बताया। जैसे फीमेल्स पे बहुत अच्छे प्रभाव आए, हमारा जो रेलवे सिस्टम डेवलप हुआ, हमारे पहनावे में परिवर्तन आए, हमारे रहन सहन में परिवर्तन आया, ठीक है, जीवन शैली में हमारे परिवर्तन आया, हमारे आर्किटेक्चर में परिवर्तन आया, इन सबको इन्होंने दिखाया, हमारी टेक्नोलॉजी में परिवर्तन आया, तो वो सब इन्होंने बताने की कोशिश करी। और इसी को इन्होंने और ऑल ओवर अगर हम देखें इस कंक्लूजन, तो इस इस पश्चिमीकरण का कॉन्सेप्ट यही है कि उनके आने से डेढ़ सौ वर्ष तो हमारे यहाँ रहे, उसका हमारे जो भारतीय परंपरा, भारतीय जो समाज है उस पर क्या प्रभाव पड़ा, इसी को उन्होंने दिखाया। थोड़ा इसको हम देख लेते हैं। इन्होंने लिखा है कि मैंने पश्चिमीकरण शब्द को ब्रिटिश राज्य के डेढ़ सौ वर्ष के शासन के परिणाम स्वरूप भारतीय समाज और संस्कृति में उत्पन्न हुए परिवर्तनों के लिए प्रयोग किया है। और ये शब्द विभिन्न स्तरों जैसे जैसे क्या है, प्रौद्योगिकी, जैसे प्रौद्योगिकी मतलब टेक्नोलॉजी, संस्थाओं, विचारधारा, मूल्य आदि में गठित होने वाले परिवर्तनों का द्योतक है, ठीक है। ये बात इन्होंने किसमें लिखी थी, social change in modern India. इस इस बुक में इन्होंने westernization को डिफाइन किया था। जैसा कि मैंने आपको बताया भी है कि एम एन श्रीनिवास ने 1952 में दक्षिण भारत में कुर्ग लोगों के सामाजिक और धार्मिक जीवन के विश्लेषण में संस्कृतिकरण और पश्चिमीकरण, संस्कृतिकरण और पश्चिमीकरण की अवधारणा विकसित की और सामाजिक परिवर्तन का सिद्धांत ये मानता है कि परिवर्तन के आधार व्यवस्था के भीतर ही पाए जाते हैं, मतलब भीतर ही पाए जाते हैं और बाहर ही पाए जाते हैं। संस्कृतिकरण की अवधारणा जाति व्यवस्था के अंतर्गत गतिशीलता को व्यक्त करती है, जबकि पश्चिमीकरण की अवधारणा उन परिवर्तनों को व्यक्त करती है जो पश्चिम विशेषतः ग्रेट ब्रिटेन के सांस्कृतिक संपर्क का परिणाम रहे। देखो, इन्होंने एक्चुअल में जो सोशल चेंज है उसको दो आधारों पे बताया है कि एक तो होता है इंटरनल आधार पे चीज़ें बदलती रहती है और एक होता है एक्सटर्नल आधार पे चीज़ें बदलती रहती है। तो इंटरनल में इन्होंने इन्होंने संस्कृतिकरण को लिया था। संस्कृतिकरण में ये था ना कि किसी निम्न जाति समूह के द्वारा किसी उच्च जाति या प्रभु जाति या उच्च जो समूह के उच्च जाति या कोई भी जो द्विज जाति जिसको इन्होंने वर्ड लिखा था लिखा था, कोई भी द्विज जाति का, ये लोग ये सोचकर अनुकरण करते हैं, उनके खान पान वेशभूषा और विचार, इन सबको का अनुकरण इस आधार पे करते हैं कि एक दो पीढ़ी बाद में वो मानते हैं कि हमारा जो है, जो जाति पदक्रम में हमें उच्च स्थान प्राप्त हुआ। ये इन्होंने संस्कृतिकरण कहा था। तो ये आंतरिक परिवर्तन होता है, इससे समाज के अंदर अपने आप परिवर्तन आ रहा है इंटरनल रूप से, है ना। एक होता है एक्सटर्नल, एक्सटर्नल में होता है बाहरी जो सोर्स है उनकी वजह से चीज़ें परिवर्तित होना। जैसे पश्चिमीकरण में इन्होंने बताया कि बाहरी सोर्स में ग्रेट ब्रिटेन को इन्होंने लिया, जिन्होंने हमारे यहाँ पे बहुत लंबे समय तक राज किया था, उनकी वजह से हमारे समाज में जो परिवर्तन आए, हमारी शिक्षा व्यवस्था में परिवर्तन आया है, ठीक है। जैसे हमारा पहले शिक्षा का माध्यम सिर्फ संस्कृत ही हुआ करता, उसके बाद में हिंदी को भी इन्होंने बढ़ावा दिया, इंग्लिश को इन्होंने बढ़ावा दिया, ठीक है, और भी लैंग्वेजेस को इन्होंने बढ़ा दिया, महिलाओं के लिए शिक्षा को इन्होंने खोला, ठीक है, मताधिकार को बढ़ाए इन्होंने, और कई कुप्रथाएं इन्होंने हटाई, तो वो परिवर्तन था। M.N.SRINIVASS ने पश्चिमीकरण की व्याख्या इस रूप में दी है कि भारत में 150 वर्षों के अंग्रेज शासन के फलस्वरूप भारत समाज में होने वाले परिवर्तनों के लिए पश्चिमीकरण का उपयोग किया है। भारत में अंग्रेज शासन व्यवस्था में कायम हो जाने के बाद से हमारा संपर्क पश्चिम संस्कृति से स्थापित हुआ, वो दिन प्रतिदिन घनिष्ठ होता चला गया। फलस्वरूप भारतीयों के मूल्य, आदर्श, संस्थाएँ, व्यवस्थाएँ और प्रौद्योगिकी सभी पर अंग्रेजी संस्कृति का प्रभाव देखा गया। भारतीय समाज में तकनीक परिवर्तन, शैक्षणिक संस्थाओं की स्थापना, राष्ट्रीयता का उदय, नई राजनीतिक संस्कृति, आधुनिक ज्ञान, जीवन में नवीन विचारों एवं मूल्यों का समावेश आदि का पश्चिमीकरण भारत में 200, 200 वर्षों के अंग्रेज शासन का प्रतिफल कहा जा सकता है। ठीक है, 200 इन्होंने लिखा है, बट इन्होंने जो एक्चुअल में यूज़ किया है वो 150 ईयर्स को यूज़ किया है। M.N.SRINIVASS ने पश्चिमीकरण की अवधारणा कुछ खास भाषाओं के माध्यम से स्पष्ट करने की चेष्टा की है। देखो, इन्होंने पश्चिमीकरण की विशेषता बताई है, तो ये सब कुछ इतना पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बट फिर भी एक बार एक नज़र मार लेते हैं। एक तो ये व्याप-, व्यापक अवधारणा है। अब ये व्यापक, व्यापक अवधारणा कैसे है इसको समझते हैं। पश्चिमीकरण की अवधारणा काफ़ी व्यापक है। इसमें पश्चिम के प्रभाव से उत्पन्न होने वाले सभी तरह के भौतिक और अभ-, अभौतिक परिवर्तनों का समावेश है। इस संबंध में श्रीनिवास के विचारों को स्पष्ट करते हुए कुप्पुस्वामी ने लिखा है कि पश्चिमीकरण का संबंध मुख्य रूप से तीन क्षेत्रों से, एक तो व्यवहार संबंधी पक्ष, जैसे खान पान, वेशभूषा, शिष्टाचार, जैसे हम हाथ मिलाने वाला कॉन्सेप्ट हमारे यहाँ नहीं था, हम यहाँ नमस्कार कर देते, ठीक है, तो वो हुआ। ज्ञान संबंधी पक्ष, जैसे विज्ञान, प्रौद्योगिकी और साहित्य आदि डेवलप हुआ। सामाजिक मूल्य संबंधी पक्ष, जैसे मानवतावाद, भाई हमारे यहाँ पे तो इनइक्वलिटी रही है सोसाइटी के अंदर, जाति में बटा हुआ था, ऊंच नीच का भाव था, छूत अछूत इस तरह की चीज़ें थी, तो इन्होंने मानवतावाद को बढ़ावा दिया। इन्होंने कहा कि सभी मानव समान है, ठीक है, और असमानता को दूर करने के लिए उन्होंने और समानता को प्रोत्साहित करने के लिए भी कदम उठाए। धर्मनिरपेक्षता, समताकारी विचार, ठीक है, धर्मनिरपेक्षता को भी इन्होंने बढ़ावा दिया और सभी धर्मों को मतलब इन्होंने सम्मान दिया इस तरह से। और समताकारी विचार, पश्चिम के प्रभाव से समाज के इन सभी पक्षों में होने वाले परिवर्तन पश्चिमीकरण से संबंधित रूप संबंधित है। दूसरा जो इसका करेक्टरिस्टिक है वो है नैतिक रूप से तटस्थ। पश्चिमीकरण की प्रक्रिया में नैतिकता के तत्व होना कोई ज़रूरी नहीं है, अर्थात पश्चिमीकरण के परिणाम अच्छे भी हो सकते हैं और बुरे भी हो सकते हैं। भारतीय समाज में पश्चिमीकरण केवल अच्छी दिशा में ही हुआ, ये बात नहीं है। इस प्रकार ये प्रक्रिया अंग्रेजों द्वारा लाई गई संस्कृति, ठीक है, मतलब हम ये नैतिक रूप से तटस्थ का मतलब ये है कि हम ऐसे नहीं कह सकते इस बात को कि पश्चिमीकरण एक सकारात्मक चीज़ है या नकारात्मक चीज़ है, ये नैतिकता से तटस्थ है। इन्होंने ये नहीं सोचा कि उनके आने से बहुत ज़्यादा, हालाँकि इन्होंने प्रकार्यात्मक दृष्टि से ही इनका अध्ययन किया था और ज़्यादातर जो इन्होंने चीज़ें गिनाई है वो यही गिनाई है कि उनके आने से हमारे समाज को जो परिवर्तन हुआ है वो इस दिशा में हुआ है, पर इन्होंने ये नहीं बताया कि नैतिक रूप से सही है या गलत है। अब हम उसका इफेक्ट देख सकते हैं बस कि वो हमारे लिए सकारात्मक रहा, ठीक है। और अब तीसरा जो है ये अंग्रेजों द्वारा लाई गई संस्कृति है, अंग्रेजों द्वारा लाई गई, इसलिए इसको पश्चिम पश्चिम से आई है और स्पेशली अंग्रेजों से या ग्रेट ब्रिटेन से, इसलिए इसको पश्चिमीकरण का एक जटिल प्रक्रिया है। जटिल प्रक्रिया का मतलब पश्चिमीकरण की प्रक्रिया में अनेक जटिल तत्वों का समावेश है। यह प्रक्रिया केवल प्रथाओं, जाति व्यवस्था, धर्म, परिवार और रहन सहन में होने वाले परिवर्तन से भी है जो पश्चिम को वैज्ञानिक और प्रौद्योगिकी प्रगति के फलस्वरूप उत्पन्न हुए हैं। यह प्रक्रिया इसलिए भी जटिल है जटिल है इसने संपूर्ण भारतीय समाज को समान रूप से प्रभावित नहीं किया। गाँवों की तुलना में नगरों में तथा निम्न वर्गों की तुलना में उच्च वर्गों में पंच पश्चिमीकरण का अधिक प्रभाव देखने को मिलता है। बात ठीक है, जो लोग निम्न वर्गों से रहे हैं उन पर पश्चिमीकरण का प्रभाव नहीं है। मतलब एक तरह से हम कई बार हम देखते हैं ना कि मॉडर्नाइजेशन को भी हम पश्चिमीकरण के साथ जोड़ देते हैं, हालाँकि वो कॉन्सेप्ट बिल्कुल दोनों चीज़ें अलग है, बट फिर भी हम देखते हैं कि जो रहन सहन या पहनावा या जो जो चीज़ें ट्रेंड में जो चीज़ें यूज़ होती है वो जो उच्च उच्च वर्ग है वो जल्दी यूज़ करता है और निम्न वर्ग नहीं कर पाता, ठीक है। वो समाज एक्चुअल में उसका जो समाज जहाँ रहना है, जहाँ वो रह रहे हैं, वो उसको अलाउ नहीं करता है, उनके लिए एक मजाक का सा विषय हो जाता है वो, और उनको ओड फील होता है, इसलिए वो नहीं करते हैं। बट यही बात अगर हम उच्च सोसाइटी में देखेंगे, आज भी हम देखते हैं ये एक्ट्रेस वगैरह इन सबको, तो ये किसी भी तरह के कपड़े पहन लेते हैं, किसी भी तरह के बाल कटवा लेते हैं, किसी भी तरीके से ये चीज़ें कर लेते हैं, और वो एक एक उनके लिए ट्रेंड सा होता है। मतलब ऐसा नहीं कि वो हमारे लिए मतलब वो रहता है, एक इंस्पायरेशनल सा होता है, हम उसको फॉलो करते हैं, ठीक है।
चेतन अचेतन प्रक्रिया है। पश्चिमीकरण केवल एक चेतन प्रक्रिया नहीं, अपितु अचेतन प्रक्रिया भी है। दूसरे शब्दों में पश्चिमीकरण प्रक्रिया द्वारा भारत में सामाजिक परिवर्तन केवल चेतन रूप में ही नहीं हुआ, ऐसी बात नहीं है। अंग्रेजों द्वारा लाए गए अनेक पश्चिमी सांस्कृतिक तत्वों को हमने अनायास ही कब ग्रहण कर लिया, ये शायद हम स्वयं हमें भी नहीं पता। ठीक है भाई, हम आज हम पैंट और शर्ट पहनते हैं या वो चीज़ें हम नहीं पहनते, मतलब धोती कुर्ता वगैरह होता है या कोई भी ट्रेडिशनल जो सोसाइटी में किसी की सोसाइटी किसी भी स्टेट को उठा लो जिसका अपना अपना ट्रेडिशनल होता है, तो हम अचेतन रूप से भी चीज़ें करने लग गए। हमें नहीं पता कि उसको पहनना भी चाहिए नहीं पहनना चाहिए, जो पहनते आ रहे हैं लोग उसी को हम पहनने लग गए, वो पैंट शर्ट हम पहनने लग गए। ठीक है, चीज़ें अचेतन रूप से चीज़ें हो रही है, हमें पता भी नहीं चल रहा है कि हम किस तरह से westernization को फॉलो कर रहे हैं। एक निश्चित प्रारूप का अभाव है इसमें, पश्चिमीकरण का कोई प्रारूप नहीं है, इसका कोई आदर्श नहीं है, इसलिए इसमें एक निश्चित प्रारूप नहीं है। पश्चिमीकरण का संबंध किसी सामान्य संस्कृति से नहीं है, बिल्कुल ठीक है, ये ब्रिटिश संस्कृति की से संबंधित है, मतलब ये ऐसा नहीं कि कोई स्पेशल कोई संस्कृति है। अनेक मूल्यों का समावेश है इसके अंदर। पश्चिमीकरण में अनेक मूल्यों का समावेश जिनकी प्रकृति भारत के परंपरागत मूल्यों से काफ़ी भिन्न है। उदाहरण के लिए समानता, स्वतंत्रता, व्यक्तिवादिता, भौतिक आकर्षण, तार्किकता तथा मानवतावाद ऐसे मूल्य जिन्हें पश्चिमी संस्कृति में अधिक महत्वपूर्ण समझा जाता है। हाँ सही बात है। और हमारे यहाँ पे देखो, हमारा जो समाज है वो शुरू से असमानता पे आधारित रहा है, इसलिए हमारे यहाँ मानवता की कमी तो शुरू से ही रही है। ठीक है, भारतीय समाज पे क्या प्रभाव पड़ा इसको भी एक बार देख लेते हैं। M.N.SRINIVASS ने पश्चिमीकरण की विस्तृत चर्चा अपनी पुस्तक social change in modern India में तथा योगेंद्र सिंह ने मॉडर्नाइजेशन ऑफ इंडियन ट्रेडिशन, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है, एक बार देख लेना इसको भी आप। योगेंद्र सिंह की, योगेंद्र सिंह एक्चुअल में जो भी मॉडर्न ये आज के मतलब मॉडर्न वो है, क्या बोलते हैं इसको, सोशियोलॉजिस्ट, इन्होंने काफ़ी लिखा है, मतलब जो लोगों ने कुछ लिखा हुआ है ना उन्हीं पे इन्होंने अच्छे कमेंट्स किए हैं, तो इसलिए इनको इसलिए जाना जाता है। मॉडर्नाइजेशन ऑफ इंडियन ट्रेडिशन की बुक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है, एग्जाम में काफ़ी पूछी जाती है, इसको भी याद कर लेना। बी कुप्पुस्वामी ने अपनी पुस्तक social change in in India में पश्चिमीकरण के प्रभावों की चर्चा की। ठीक है, प्रभाव देखते हैं क्या क्या है। देखो, जाति व्यवस्था में परिवर्तन आया है पश्चिमीकरण की वजह से, मताधिकार मिला है, ठीक है, सामाजिक निम्न जातियों ने उच्च जातियों के व्यवहार का अनुकरण करके अपनी सामाजिक स्थिति उठा उठाने का आरंभ कर दिया। आज अनुसूचित जातियाँ तथा अन्य पिछड़े वर्गों की सभी जाति सामाजिक और आर्थिक निर्भरताएं समाप्त हो जाने तथा उन्हें विशेष अधिकार मिलने से जाति व्यवस्था का संपूर्ण ढांचा चरमराकर टूट गया है। टूट तो नहीं गया है, बट ये कह सकते हैं कि कास्ट सिस्टम पर कुछ प्रभाव आया। इसमें जो westernization का बहुत प्रभाव रहा। भाई अब तक जितने भी विदेशी शासक हमारे यहाँ पे आए, रहे, लेकिन कभी भी हमारे कास्ट सिस्टम, जो हमारा धर्म का प्रभाव या हमारी परंपरागत जो व्यवस्था थी वो उस पर उस पर जो एक वो नहीं हुआ था, मतलब अटैक टाइप नहीं हुआ था। लेकिन पहली बार जब अंग्रेज़ यहाँ पे आए तो हमारी जो पुरानी व्यवस्था थी ना, वो सारी की सारी धराशायी हो गई और अंग्रेज़ों ने कुछ नए मूल्य, नई चीज़ें, ठीक है, समानता, मानवतावाद, इस तरह के कॉन्सेप्ट दिए। इससे हमारा जो समाज है वो एक नई दिशा में बढ़ा और ये ठीक भी रहा है समाज के लिए। स्त्रियों की स्थिति में परिवर्तन आया है, डेफिनेटली आया, उनको समतावादी मूल्य मिले हैं और उनको मताधिकार मिले हैं, समाज में उनको भी बराबरी का दर्जा मिला है, कानून मिला है उनको, ठीक है, कानून से उनको बराबरी का दर्जा मिला है। संयुक्त परिवार में परिवर्तन आया, संयुक्त परिवार में परिवर्तन हुआ है। परिवर्तन किस दिशा में हुआ है? सभी परिवार, जो संयुक्त परिवार है ये अब एकल परिवार की तरफ बढ़ा है, ठीक है। रीति रिवाज में परिवर्तन आए हैं। पश्चिमीकरण ने रीति रिवाज, तौर तरीके, रहन सहन, खान पान, उठना बैठना, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र से संबंधित तरीकों में व्यापक परिवर्तन किया। उदाहरण के लिए हाथ मिलाना हुआ, good morning, sorry, pant shirt आदि का कॉन्सेप्ट आया। विवाह में परिवर्तन हुआ है। पश्चिमीकरण के परिणाम स्वरूप को एजुकेशन, स्त्री पुरुषों को एक साथ काम करने का अवसर। पहले जो फीमेल फीमेल को तो घर पढ़ने का वो ही नहीं था, अधिकार ही नहीं था, बट फिर भी फीमेल और मेल दोनों को बहुत अलग रखा जाता था। बट अभी कोई एजुकेशन कॉन्सेप्ट इनकी देन है। अंतर्विवाह के नियमों का पालन करने की जगह योग्य जीवन साथी का चुनाव, लव मैरिज जैसा हम देखते हैं, ठीक है, उसका भी कॉन्सेप्ट बढ़ा है। इसके फलस्वरूप एक और विलंब विवाह का प्रचलन बढ़ा है, तो दूसरी ओर बहुत से शिक्षित और जागरूक व्यक्तियों ने अंतर्जातीय विवाह करना भी आरंभ कर दिया है। इस समय विवाह को एक स्वस्थ पारिवारिक जीवन के आधार के रूप में देखा जाने लगा है। फलस्वरूप एक और विवाह विच्छेदों की संख्या में वृद्धि होने लगी है, तो दूसरी ओर इंटरकास्ट और एक्सोगेमी से संबंधित नियम कमजोर पड़ने लगे हैं। मतलब एंडोगेमी, इंटरकास्ट नहीं एंडोगेमी मतलब खुद के जाति में विवाह करना, ठीक है, उसका कॉन्सेप्ट भी अब थोड़ा कम हुआ है, इंटरकास्ट बढ़ने लगा है। इसके साथ ही अपने पसंद के व्यक्ति के साथ विवाह का प्रचलन बढ़ा, जिसे प्रेम विवाह कहते हैं। धार्मिक जीवन में परिवर्तन आया। देखो, पश्चिमीकरण की संस्कृति के प्रभाव से अंधविश्वासों, कर्मकांडों तथा धर्म पर आधारित कुप्रथाओं की मनोवृत्ति में व्यापक परिवर्तन देखने को मिलता है। ईसाई धर्म प्रचारकों ने जब हिंदू धर्म में व्याप्त अंधविश्वासों और कुरीतियों की ओर लोगों का ध्यान आकर्षित करके उन्हें ईसाई धर्म को ग्रहण करने की प्रेरणा देना आरंभ किया, तब स्वयं हिंदुओं को भी अपने धर्म पर आधारित रूढ़िगत मूल्यांकन करने की प्रेरणा मिली। और इस समय शिक्षित और विवेकशील व्यक्तियों ने धर्म द्वारा समर्पित देववासी प्रथा, देवदासी प्रथा थी ना, अस्पृश्यता, सती प्रथा, बाल विवाह, विधवा विवाह पर नियंत्रण तथा स्त्रियों की निम्न स्थिति आदि का विरोध करना आरंभ कर दिया। ठीक है, मतलब ईसाई मिशनरियों ने थोड़ा सा मॉडर्नाइजेशन दिखाया मत अपने धर्म में, तो धीरे धीरे जो हिंदू धर्म था उसने भी अपने आप में बदलाव किया, ठीक है। तो ये सब था। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज की क्लास में इतना ही है। और वेस्टर्नाइजेशन का जो कॉन्सेप्ट है, बस इसमें दो चार चीज़ें हैं जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको याद रखनी है। बाकी आपको डिस्क्रिप्टिव कहीं लिखना है, एग्जाम में देना है या फिर इंटरव्यू वगैरह फेस करना है तो चीज़ें ज़्यादा पढ़नी चाहिए, मेरा मानना है। बट हमें जो ज़्यादा याद रखने वाली चीज़ें हैं वो ये है कि कॉन्सेप्ट कब दिया, एक बार फिर रिकॉल कर लेते हैं। 1940 से 42 में कुर्ग्स का अध्ययन किया इन्होंने साउथ इंडिया के, और वहाँ से दो कॉन्सेप्ट उस अच्छा इसकी बुक लिखी इन्होंने 1952 में, society religion society among Coorg of South India, ठीक है, ये बुक लिखी। इस बुक में दो कॉन्सेप्ट आए थे, संस्कृतिकरण संस्कृताइजेशन हो गया और वेस्टर्नाइजेशन हो गया। इन दोनों को जो डिफाइन किया है इन्होंने वो 1966 में बुक कौन सी है, social change in modern India, उसमें इन्होंने डिफाइन किया, ठीक है। और अगर पश्चिमीकरण की बात करें तो है क्या ये, 150 ईयर, ये वर्ड याद रखना है, 150 ईयर के ब्रिटिश संपर्क के दौरान, 150 ईयर का जो टाइम था उसमें ब्रिटिश, स्पेशल ब्रिटिश और नहीं, ठीक है, ब्रिटिश जो के सम, ब्रिटिश के संपर्क के दौरान जो हमारी भारतीय परंपरा, भारतीय को भारतीय जो सोसाइटी है, इंडियन सोसाइटी में जो परिवर्तन आया उसको इन्होंने वेस्टर्नाइजेशन कहा है। तो ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्लास में फिर मिलेंगे, आज के लिए इतना ही, थैंक यू।